सो हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि जो एक्सेल शीट होती है उसके अंदर बीबीएस कैसे प्रिपेयर किया जाएगा। ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक से मैं आपको बताने वाला हूं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने एक्सेल खोल रखा है, एक्सेल के अंदर एक शीट खोल दी, दैट इज इसके अंदर हम बुक बोलते हैं। अब यहाँ पर कुछ बेसिक सी बातें होती है, पहले आपको मैं वो बता देता हूँ, देन उसके बाद हम लोग यहाँ पर ये बीबीएस शीट बनाना सीखने वाले हैं। ठीक है, तो देखो सबसे पहली बात जो आपके ये जो चीज है इस डायरेक्शन में है इसको कॉलम बोलते हैं और इस डायरेक्शन में हम इसको रो बोलते हैं। ठीक है, क्लियर हुई ये बात कि ऐसे में हमारे कॉलम है, डेट इज जो वर्टिकल लाइंस जो आप देख पा रहे हैं इसको हमने कॉलम बोला है और जो हॉरिजॉन्टल जो है ये हमारा रोस है। पहली बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स। ये हमने बिल्कुल बेसिक सी बात आपको बताई है जो कि आप बचपन से अभी तक पढ़ते हुए आ रहे होंगे। अब ये जो आपके सामने जो चीज आपको दिखाई दे रही है ये मेरे को प्रिपेयर करना है। तो मैं जैसे जैसे आपके साथ ये बना रहा हूं आपको भी एक्सेल शीट बना लेनी है क्योंकि इसी का काम है आगे चल के अब। ठीक है, तो सबसे पहली बात आप क्या करिएगा, जैसे मैं यहाँ पर आपके सामने रेप्लिकेट करके बता रहा हूं आपको, कहीं पर भी टॉप में जैसे ये Digitech Engineering लिखा है ऐसे यहाँ पर आप कुछ भी नाम लिख देना। मानो मैं फिर से यही लेता हूं Digitech Engineering, ये, ये Digitech Engineering मैंने लिखा ऐसे, और अभी मेरे को दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं क्या करता हूं, जहां से ये लिखा है मैं इस पूरे के पूरे रो को सेलेक्ट कर लेता हूं। मानो मैंने यहां तक कि ये रो को क्या किया, सेलेक्ट कर लिया। इस रो को जैसे मैं सेलेक्ट किया, ऊपर एक ऑप्शन है होम पे जाऊंगा मैं, यहाँ पर जाके मर्ज एंड सेंटर वाले पे मैंने क्लिक किया और यहाँ से इसकी साइज क्या करता हूं मैं इंक्रीमेंट कर देता हूँ, साइज बढ़ा देता हूँ। देखो इसकी साइज मैंने कितनी बढ़ा दी है, इसकी साइज मैं अभी 36 रख देता हूँ। साथ में दोस्तों इसके बैकग्राउंड में मेरे को कोई कलर देना है, मानो मैं अभी आपके सामने कोई कलर यहाँ से चॉइस करके कुछ भी, अभी सपोज मैंने यहाँ पर ये कलर दे दिया। अब इसकी साइज फिर से छोटी हो गई तो मैं फिर से इंक्रीज कर देता हूँ। तो ये देखो ये मैंने इसका कलर दे दिया और इसको यहाँ से बोल्ड कर देता हूँ इस टाइप से। तो देखो ये मेरा सबसे ऊपर जो बन जाएगा, जो Digitech Engineering में लिखा था वो बन जाएगा। यहाँ आप अपना नाम रख सकते हैं, अपने फर्म का नाम लिख सकते हैं, कुछ भी आप यहाँ पर सबसे टॉप पर जो चीज आएगी वो आ जाएगी। अब आप सेकेंड रो में जाएंगे, ठीक है, सेकेंड रो के अंदर आपको प्रोजेक्ट का नाम लिखना है कि कौन से प्रोजेक्ट आपका चल रहा है। ठीक है, प्रोजेक्ट का जैसे नाम लिखेंगे आप इसकी भी आ, क्या कर देंगे, इसको भी यहाँ से सेलेक्ट करके इसकी भी थोड़ी सी आप इसको बोल्ड करके इसकी हाइट या जो है इसका फॉन्ट बढ़ा देंगे। तो मैंने ये प्रोजेक्ट का फॉन्ट बढ़ा दिया है। सेम टाइम से आप नीचे जो है, मैं आपको जूम करके बता रहा हूं, यहाँ पर आप क्लाइंट लिख देंगे।
ठीक है, क्लाइंट लिख देंगे प्रोजेक्ट के नीचे। ठीक है, क्लाइंट लिखने के बाद इसके नीचे आएंगे, देखो नीचे आने के बाद यहाँ पर आप क्या कर देंगे, कंसल्टेंट। देखो ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है जो कि आपको ध्यान रखना है। फिर टाइप्स ऑफ एलिमेंट, ठीक है, टाइप्स ऑफ एलिमेंट। अब ये एक कॉलम के अंदर मैंने ये सारी चीजें यहाँ पर लिख दी। अब इन सबको सेलेक्ट करके इनकी एक साथ मैं हाइट बढ़ा देता हूँ और इन सबको मैं बोल्ड कर देता हूँ। ठीक है, अब इन सबको मैंने बोल्ड किया तो देखो अभी आपके सामने क्या इश्यू आ रहा होगा, ये टाइप्स ऑफ एलिमेंट आ गया, ये इधर उधर आ रहा होगा, तो इनको मैं आपको अरेंज करना अभी बताने वाला हूँ। ठीक है, सबसे पहली बात ये कर दिया। अब मेरे को क्या करना है, मैं कुछ कॉलम छोड़ देता हूँ और मैं यहाँ पर कहीं पर बीच में लिख देता हूँ ड्रॉइंग्स, ड्रॉइंग नंबर। आप इसको एक बार ध्यान से देखना, थोड़ा सा स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन धीरे धीरे आपको आने लगेगा। ड्राइंग नंबर लिख दिया मैं, और यहाँ पर इसके नीचे मैं BBS रिवीजन लिख देता हूँ कि कौन से नंबर का ये है, मैं पहले कितनी बार ये बना चुका हूँ उसका मुझे आइडिया यहाँ से मिल जाएगा। ठीक है, कुछ कॉलम फिर से छोड़ देता हूँ और देन इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ ग्रेड ऑफ कंक्रीट। ठीक है, ग्रेड ऑफ कंक्रीट लिख दिया। नीचे मैं लिख दूंगा क्या, ग्रेड ऑफ स्टील। अभी आपको दिख नहीं रहा होगा लेकिन ये, अ, मैं अभी फॉन्ट बढ़ाऊंगा इसका तो आपको दिखने लगेगा। आप मेरे साथ साथ करते जाइए। ठीक है, ग्रेड ऑफ स्टील हो गया। इसके नीचे मैं लैप लेंथ की बात कर लेता हूँ, क्या लैप लेंथ। ठीक है, इनका सबका आपको आगे यूज आने वाला है जब हम इंडिविजुअली, अ, शीट्स बनाएंगे ना, जब आपको इनका यूज आएगा। डेवलप लेंथ, अ, डेवलपमेंट लेंथ की बात कर ली हम। ठीक है, डेवलपमेंट लेंथ मैंने यहाँ पर लिख दिया। फिर से मैं कुछ एक, एक कॉलम छोड़ देता हूँ, यहाँ पर एक कॉलम छोड़ने के बाद या दो छोड़ देता हूँ। फिर यहाँ पर बात करूंगा कंक्रीट कवर का, कंक्रीट, ठीक है, कवर कितना प्रोवाइड करा रखा हूं मैं वो लिख देता हूँ। देन इसके बाद रिबार की जो लेंथ आती है, रिबार लेंथ में लिख दिया। देन इसके बाद नीचे में लिख देता हूँ total steel quantity, total steel, steel quantity. ठीक है, तो ये सारी चीज मैंने आपके सामने कर दी। अब मैं क्या करता हूं फ्रेंड्स, यहीं से जाके मेरा जो, आ, इसको सेलेक्ट कर लेता हूं, इस टाइप से सेलेक्ट करके सेलेक्ट किया और यहां से सबसे पहले क्या करता हूं फ्रेंड्स, मैं इसको बोल्ड कर देता हूं पूरे को। देखो हाँ, एक मिनट, ये मेरा बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ एरर आ गया है, ये कुछ और सेलेक्ट हो गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ मैं इसको इरेज कर देता हूँ और यहाँ पर मेरे को क्या करना है, प्रोजेक्ट का नाम लिख देना है फिर से, प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट आ गया। और अब आपको क्या कर लेना है, इन सबको बोल्ड करना है, तो पूरा पूरा आप सेलेक्ट कर लो यार, ये यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट हो जाएगा। इसको मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से इस पे क्लिक करके इसको मैंने क्या किया, बोल्ड कर दिया। साइज इंक्रीमेंट कर दो इसका, देखो सबका साइज मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया, पूरी की पूरी ड्राइंग का साइज मैंने 24 कर दिया। लेकिन उससे पहले मैं इसको एक कलर दे देता हूँ, जैसे मैंने ऊपर वाले को कलर दिया था ऐसे ही इसको मैं एक येलो कलर नहीं ग्रीन दे देता हूँ। चलो ये ग्रीन कलर मैंने दिया, इसकी साइज फिर से छोटी हो गई, तो आप इसको फिर से बोल्ड कर दो। यहाँ से बोल्ड करने के बाद इसकी साइज इंक्रीज करते जाओ, आपको कितनी साइज रखनी है, मैं अभी यहाँ पर, अ, 24 के समथिंग साइज रख देता हूँ, ठीक है। ये 24 के समथिंग साइज रख दिया। अब आपने इसको पूरे को सेलेक्ट कर ही रखा है ना, यहाँ से जाओ इस ऑप्शन में, यहाँ से आप क्या करें, एक ऑप्शन ले लो ऑल बॉर्डर, जिससे कि ये बॉर्डर लग जाएगी। आपको कितना अच्छा दिखाएगा देखा अब यहाँ से, ठीक है। ये आपने इस टाइप से यहाँ पर बॉर्डर लगा दी है। अब क्या करना है ना, मैं बताता हूँ। देखो आपको प्रोजेक्ट को इसको सेलेक्ट करो, कंट्रोल दबा के आपके लेफ्ट, अ, जो माउस का लेफ्ट साइड का है उसको दबा के ऐसे सेलेक्ट करते जाओ, ठीक है। ऐसे सेलेक्ट करेंगे और इनको सबको यहाँ पर जाओ मर्ज एंड सेंटर कर दो, क्लियर है। और फिर यहाँ से इसको साइड में पहुंचा दो तो ये एक जैसा हो जाएगा। अब क्या करना है आपको, ये बची कुची जो सबके लिए ऐसे ही करना है कि आपको कंट्रोल दबाना है और अपना जो लेफ्ट माउस है उसको क्लिक करके यहाँ से ये सब सेलेक्ट करते जाओ वन बाय वन। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन एक ही बार आपको ये मेहनत करनी है, ठीक है। इसको करके फिर से यहाँ से क्या करो, मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक कर दो, तो देखो ये सारी एक ही हो गया है ना। सिमिलर तरीके से बाकी सबके लिए भी आपको कर लेना है। मैं आपके सामने फटाफट कर लेता हूँ, ठीक है। क्या करना है मैं आपको बताया कि आपको कंट्रोल माउस, अ, कीबोर्ड में कंट्रोल दबाना है, कंट्रोल दबा के जो आपका माउस का लेफ्ट वाला बटन है उसको दबा के इन सब चीजों को आपको करते जाना है, ठीक है। यहाँ पर हो गया। अब आपको क्या करना है, इन सबको भी इसी टाइप से क्या कर दो, सेलेक्ट करते जाओ वन बाय वन करके। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन एक बार आपने कर लिया ना तो झंझट खत्म हो जाएगी। मर्ज एंड सेंटर कर दिया तो देखो मैंने इसको मर्ज एंड सेंटर किया तो ये ऐसा कुछ हो गया मेरा। फिर से बची कुची ये जो लाइन है इनके लिए भी आप सेम चीज यहाँ पर फॉलो कर लीजिएगा, ठीक। इसको भी मैंने यहाँ से मर्ज एंड सेंटर कर दिया, ठीक है। जैसे इसको मर्ज एंड सेंटर करूंगा, अच्छा ये हटा नहीं, ठीक है, एक बार और ट्राई करते हैं अपन, है ना। इसको मर्ज एंड सेंटर कर देंगे हम लोग, और जैसे ही मर्ज एंड सेंटर किए तो यहाँ से क्या देखने को मिल गया अपन को, हो नहीं रहा है, आप देख लेना, कर लेना इसको, ठीक है। इसको भी आप मर्ज एंड सेंटर कर देंगे तो ये आपको इस टाइप का कुछ दिखाई देगा। तो देखो आपका जो सबसे पहली जो चीज है सब एक्सेल शीट के अंदर ये सेम रहेगा, इस टाइप से आपको बनाना है। अब बात आती है फ्रेंड्स सेकेंड नंबर पे, हमको ये वाला कॉलम बनाना है कि serial number, shape of bar, bar description, number of members, ये सब आपको एज इट इज यहाँ पर टाइप कर दो आप, ठीक है। मैं यहाँ पर इसकी, अ, जो साइज है इस वाले, अ, रो की थोड़ी सी साइज आपके लिए बढ़ा देता हूँ जिससे कि आपको दिखाई दे आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या टाइप कर रहा हूँ, सीरियल नंबर, ठीक है, सीरियल नंबर, और एक मिनट रुकिएगा, इसके मैं पूरी एक बार डिफॉल्ट साइज ही बढ़ा के रख देता हूँ, है ना। तो ये वाला जो मेरा, अ, रो है, इस रो के लिए मैंने साइज इंक्रीज कर दिया, मानो कुछ अभी, अ, इतना कुछ रहेगा, और इसको बाय डिफॉल्ट मैंने होल्ड कर दिया। चलो यहाँ अब आपको दिखने में आसानी होगी। सीरियल नंबर, ठीक है, सीरियल नंबर हो गया। दूसरा यहाँ पर मेरे को क्या करना है, इस कॉलम को छोड़, ये, ये वाला कॉलम को आप दोनों साइड से एक कॉलम छोड़ देना और यहाँ पर लिख देना क्या, शेप ऑफ, शेप ऑफ बार, ठीक है, शेप ऑफ बार। फिर यहाँ पर आपको लिख लेना है एक कॉलम छोड़ के बार डिस्क्रिप्शन, बार डिस्क्रिप्शन, ठीक है। फिर यहाँ पर लिख देना है आपको क्या, बार डिस्क्रिप्शन के बाद आपको लिख देना number of member, number of M E M B R, ठीक है, नंबर ऑफ मेंबर लिख देना है। फिर यहाँ पर आपको main diameter bar, main bar diameter लिख दो आप, बार डाया, ठीक है, मेन बार डायामीटर जो कि एम एम में रहेगा, समझ जाना आप। ऐसे ही फिर यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन बार डाया, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन बार डाया कर दिया ऐसे। अब उसके बाद आपको क्या लिखना है, ये थोड़ा सा इसके अंदर जा रहा है तो इसको अभी हम लोग अरेंज करेंगे, इसकी टेंशन नहीं लीजिएगा आप। कैसे करना है मैं इसको ऐसे अभी कर देता हूँ, फिर अरेंज करेंगे। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, number of, number of, number of bar में यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। कितनी नंबर ऑफ बार रहेगी उसकी भी हम लोग बात करेंगे, कैसे निकालते हैं, सब चीज यहाँ पर मैं सिखाऊँगा, बस आपको अभी लिख लेना है। फिर कटिंग लेंथ, कटिंग लेंथ आपको ले, लिख लेना है, कटिंग लेंथ जो भी किसके अंदर, एम एम के अंदर। फिर इसके बाद में आपको क्या कर लेना है, दूसरे वाले कॉलम में जाके कटिंग लेंथ, लेंथ और ये किसके अंदर फ्रेंड्स, ये मेरा मीटर के अंदर ले लेंगे, ठीक है। यहां तक आया। जैसे ही आपने ये निकाल दिया, अब यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका टोटल कटिंग लेंथ निकाल दो आप, टोटल कटिंग लेंथ, ये आपने कर दिया। अब मैं एक बार क्या करता हूँ ना, ये आपको थोड़ा आगे पीछे हो गया तो इसको एक बार सेलेक्ट करके इसकी साइज पहले कर देता हूँ यहाँ तक जो है, ठीक है। उसके बाद आगे की स्टेप्स की साइज मूव करेंगे हम लोग। तो ये, अ, साइज मैंने इसकी थोड़ी सी कम कर दी है। अभी मैं इसको और अरेंज करूंगा, टेंशन मत लेना आप, ठीक है ना। तो फिलहाल के लिए आप इसको ऐसे ही समझ लीजिए, ये सारी चीज यहाँ तक आपको ऐसे लिख लेना है। अब इसके बाद में आपके पास क्या बच रहा है ना फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ पर पहले ही मैं ऊपर वाले में क्या लिख देता हूँ, total weight, total cutting length तक आ गया। अब यहाँ पर हम लोग total cutting, uh, sorry total weight, weight किसके अंदर ये आएगा, ये, ये मेरा आ जाएगा, अ, केजी के अंदर, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ये सारी चीज है ना इसको कर दी। अब ये वाले टोटल वेट वाले के ऊपर वाला ये आगे का छोड़ के इसके नीचे से मैं स्टार्ट करूंगा। अब नीचे से क्या लिखना चालू करूंगा मैं फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे तो नीचे मैं लिखूंगा सबसे पहले एट एम एम का dia, it is eight M M, eight लिखता हूं सीधे सीधे यहाँ पर एट टेन, समझना आप अभी आपको समझ आ जाएगा, ट्वेल्व, सिक्सटीन, सिक्सटीन, फिर एटीन करो आप, सॉरी सिक्सटीन आ जाएगा, ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर thirty two and then thirty six के लिए भी आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। वो अभी छोटा हो गया, उसको कोई दिक्कत नहीं। तो अब आपको ये सारी चीज निकाल देनी है। अब इसका जो वेट पर केजी आएगा ना, सॉरी केजी पर मीटर जो आएगा वो कैसे निकालते हैं, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा D square upon one sixty two, तो उससे हम लोग यहाँ पर निकालेंगे ये सारा जो वेट रहेगा, जैसे कि जो यहाँ पर ऊपर लिखा है वो मैं आपको निकालना बताने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं क्या करता हूँ ना, इसको एक अच्छा सा कोई कलर दे देता हूँ, देखो, ठीक है। ये सारी चीज को मैं आपके सामने एक अच्छा सा कलर दे देता हूँ। कलर कौन सा आप बताइए मेरे को, आ, चलो मैं अभी तो कैसे बताएंगे, आप कमेंट करिए आपका फेवरेट कलर। मैंने यहाँ पर ये फिलहाल के लिए इसको कौन सा कलर दे दिया फ्रेंड्स, ये वाला अच्छा लग रहा है, ब्लू कलर मैंने इसको दे दिया है ना। और यहाँ से इसकी जो फॉन्ट है इसको बढ़ा के बढ़ा देता हूँ थोड़ा सा, इसका फॉन्ट मैंने इतना इंक्रीज कर दिया है, ठीक है। अब इसको इस टाइप से ये आ जाएगा मेरा, ठीक है ना। तो ये मेरी सारी चीज मेरे को यहाँ पर देखने को मिल गई, नंबर ऑफ मेंबर्स ये ये। और अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसको, इसको जो नंबर, जो लाइंस मुझे दिखाई नहीं दे रही है ना, उसको मैं उसके ऊपर क्लिक करूंगा और यहाँ से रैप टेक्स्ट के अंदर चले जाऊंगा, तो ऑटोमेटिकली ऐसा आ जाएगा। और यहाँ से कर दूंगा तो ये नीचे आ जाएगा, सेंटर पे आ जाएगा, ठीक है। ऐसी नंबर ऑफ बार्स की अगर बात करें तो इसको भी मैं रैप टेक्स्ट कर देता हूँ, ठीक है। कटिंग लेंथ वाले ये जो भी दिख रहा है इसको भी इस टाइप से कर देंगे हम, ठीक है।
तो सारी चीजों को आपको इस टाइप से अलाइन कर लेना है। मेरे ख्याल से अगर आपको एक्सेल शीट चलाना आता है ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये उन लोगों के लिए थोड़ा सा होने वाला है जिनको एक्सेल शीट बिल्कुल नहीं आती है, बाकी अगर आपको तो आती ही है तो कोई इश्यू नहीं होगा, ठीक है। तो ये इस टाइप से मैंने इनको क्या किया, यहाँ पर कर दिया है। अब क्या कर रहा हूं मैं, इन सबको सर ये ऐसे टाइप का बन गया मेरा। अभी तक जो ऊपर जितना अच्छा दिख रहा है उतना अच्छा है नहीं ना, मतलब। तो अब इस वाले को सेलेक्ट करके मैं क्या कर रहा हूँ, हम्म, वही काम कर रहा हूं मैं, लेफ्ट दबा के इसको स्लाइड करके और इसको मर्ज एंड सेंटर कर देता हूँ। तो मर्ज एंड सेंटर जैसे इसको मैंने किया और इसको इस टाइप से ला दिया, तो ये क्या हो गया। अब अब देखो आप थोड़ा अच्छा लग रहा होगा, हाँ हाँ ठीक है। और इसकी साइज भी मैं बढ़ा देता हूँ, तो ये सीरियल नंबर देखो इसकी साइज बढ़ गई है, ठीक है। और नीचे वाला क्यों है इसका भी आपको यूज समझ में आ जाएगा। इसकी भी थोड़ी सी साइज बढ़ा देता हूँ, शेप ऑफ बार की, सबकी साइज थोड़ी थोड़ी आप इंक्रीज कर दो, ठीक है। और इस टाइप से ये हमने यहाँ पर जो चीज है बना दी। देखो आप इसको एक बार एडजस्ट करने की कोशिश करना, ये सारा अच्छे से हो जाएगा। जैसे जैसे मैं बताया हूं आपको, इनको बिल्कुल अच्छे से आपको एडजस्ट कर लेना है। अब ये टोटल वेट वाला जो है ना, इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करके ऐसे ले जाता हूँ और इसको भी यहाँ से मर्ज एंड सेंटर कर दूंगा तो ये सेंटर पे आ जाएगा और इसकी साइज मैंने बढ़ा दी, ये टोटल वेट मेरा आ गया। अब फ्रेंड्स क्या है, eight M M, ten M M, ये एम एम में है हमारे किसका डायमीटर। अब इसका मेरे को यूनिट वेट निकालना है, that is weight per metre length, ठीक है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला यहाँ पर लगाते हैं। फॉर्मूले के जब, जब कभी भी आपको कोई सा भी फॉर्मूला यूज करना है एक्सेल शीट के अंदर, तो आप इक्वल टू का साइन लगाना, ब्रैकेट खोलना, जो भी वैल्यू है आपकी। मानो मेरे को फॉर्मूला लगाना है अभी फिलहाल के लिए, अगर देखो मेरे को कौन सा फॉर्मूला यहाँ पर यूज करना है, अगर मेरे को यहाँ पर फिलहाल, हाँ देखो अ-, अभी कैंसिल कर देता हूँ इसको मैं, ठीक है। तो देखो मेरे को फॉर्मूला यहाँ पर लिखना है कि डी स्क्वायर अपॉन 162, ये है। ये क्या मुझे देता है दोस्तों, केजी पर मीटर के अंदर मेरे को यहाँ से वेट दे देता है, वेट पर मीटर लेंथ मुझे मिलता है। तो मेरे को ये फॉर्मूला लगाना है, तो मैं क्या करूंगा, देखो यहाँ पर जाऊंगा 8 के नीचे, ठीक है, 8 के नीचे क्या इक्वल टू का साइन लगाना है हमेशा मेरे को। जब कभी भी कोई भी फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे एक्सेल के अंदर, या तो आपको इक्वल टू साइन लगाना है या फिर प्लस का साइन लगाना है, ठीक है। ब्रैकेट ओपन कीजिएगा, डी स्क्वायर मतलब जो भी चीज को आपका स्क्वायर करना है उसको सेलेक्ट कर लो। मेरे को यहाँ पर डी मेरा क्या डायमीटर है, तो डी इसको मैंने सेलेक्ट किया। पावर के लिए मैं पावर स्क्वायर कर देता हूँ, ये ब्रैकेट क्लोज कर देता हूँ और डिवाइडेड बाय 162 कर दूंगा, देखो मुझे आंसर मिल जाएगा।
मतलब कि ये मेरा केजी पर मीटर के अंदर क्या आ गया, वेट आ गया किसका, हमारे 8 एम एम के डाया का। सिमिलर तरीके से आपको 10 एम एम का अगर निकालना है तो फिर से आप इक्वल टू लगाओ, ब्रैकेट ओपन करो, ये डायमीटर को सेलेक्ट करो, इसकी पावर 2 कर दो, डेट इज स्क्वायर करो, ब्रैकेट क्लोज करो, डिवाइडेड बाय 162 कर दो, ये आ जाएगा। ठीक है, सिमिलर तरीके से आप सबके लिए आप एक बार प्रिपेयर करके रख लीजिएगा, जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रिपेयर किया है। क्लियर है? अब फ्रेंड्स ये सारी बिल्कुल बेसिक सी बात हो गई जिसके अंदर आप क्या कर पाएंगे, आप ये मेरे जैसा मैंने ये ऊपर बना रखा है वैसा का वैसे ही आप बना लेंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आप इसको कर लेंगे, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं। ठीक है, मेरे को क्या है और भी चीजें बतानी है इसलिए मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। अब आपको हम लोग क्या, जैसे शेप ऑफ बार है तो शेप ऑफ बार कैसे वहां पर इंसर्ट करेंगे, इसका जो बेसिक चीज है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। देखो अब आपको मानो कोई ने बोला कि आपको स्टिरअप बनाना है, ठीक है, सबसे पहले स्टिरअप बनाना मैं आपको सिखाता हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ से होम है, होम के बगल में इंसर्ट है, इंसर्ट पे जाना, इंसर्ट पे जाने के बाद शेप्स के अंदर जाना, शेप के अंदर जाने के बाद यहाँ से आपके एक कोई सा भी शेप सेलेक्ट कर लो। मेरे को स्टेप बनाना है तो मैं ये रेक्टेंगुलर विथ राउंडेड एज वाला सेलेक्ट करता हूँ, है ना, और यहाँ पर लाके उसको बना देता हूँ। ये देखो, ठीक है, ये बन गया मेरा। अब मेरे को क्या करना है, शेप फिल के अंदर जाना है, यहाँ से क्या करना, नो फिल कर दूंगा, फिर शेप आउटलाइन में जाना है। उसके बाद आउटलाइन में जाने के बाद क्या करूंगा, यहाँ पर वेट जो है इसका जो वेट बढ़ा के मैं 6 पॉइंट कर दूंगा। ठीक है, तो अब आप देखेंगे तो ये आपका इस टाइप का दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, तो ये मेरा क्या बन गया, अभी स्टीरअप कंप्लीट नहीं हुआ। स्टीरअप कंप्लीट करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, फिर से इंसर्ट में जाऊंगा, शेप्स के अंदर जाऊंगा, रेक्टेंगल सेलेक्ट करूंगा और यहाँ से एक ये इस टाइप का बना लूंगा। ठीक है, इसको बनाया और इसको थोड़ा सा घुमा देता हूं। घुमाने के बाद इसको उठा के मैं यहाँ पर कहीं पेस्ट करूंगा, इसका एक और कॉपी करके इसको ही मैं इधर साइड भी लगा दूंगा। तो देखना अब ये जो है, अब ये जो है थोड़ा हमारा स्टीरअप के जैसा हमको दिखाई देगा। समझ आया क्या किए हम लोग, कैसे बनाए, ये आपको समझ लेना है क्योंकि आगे इसका बहुत यूज आने वाला है। हमको जब बीबीएस बनाएंगे, बीबीएस शीट्स बनाएंगे तब इसकी जरूरत लगेगी, इसलिए मैं यहाँ पर आपको टाइम देकर ये सब चीज पहले सिखा रहा हूँ कि आपको एक्सेल शीट कैसे प्रिपेयर करना है। ठीक है, ये बन गया आपका क्या, स्टीरअप बन गया। ऐसे ही कोई से भी टाइप के स्टीरअप्स बनाना है आपको तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इंसर्ट में जाना है, शेप्स के अंदर जाना है, यहाँ पर अलग-अलग टाइप के शेप्स है। मानो किसी ने बोला आपको ट्रायंगुलर स्ट्रप बना रहा है तो यहाँ पर आपसे ट्रायंगल, अ, जाना, ट्रायंगल सेलेक्ट कर लेना और यहाँ से इसको बना देना। फिर क्या करना है आपको, यहाँ शेप फिल के अंदर जाना, नो फिल कर देना।
फिर शेप आउटलाइन में जाना और यहाँ से जाके आपको वेट को इंक्रीज कर देना है और फिर से आपको ये ही चीज यहाँ पर ऐसे लगा देना है, हुक्स जो है, ठीक है। सर्कल का है तो सर्कुलर टाइप का आप बना देंगे। तो ये बात हो गई कि आपको किस टाइप से वहाँ पर स्टिरप्स बनाना है। अगर आपसे कोई बोलता है कि आपको रेनफोर्समेंट बार बनाना है, ठीक है, तो बार्स के लिए आप क्या करेंगे, फिर से रेक्टेंगल ही यूज कर लो, या तो आप डायरेक्टली ये, ठीक है, ये रेक्टेंगल आपने यूज कर लिया, इसी को कॉपी कर दो तो देखो ये आपकी वहाँ पर स्लैब के लिए बार्स बन गई, ठीक है। तो ये जस्ट आपको मैं यहाँ पर फेमिलियर करवा रहा हूं, अगर आपको एक्सेल बिल्कुल नहीं आता तो, ठीक है। इस टाइप से आप यहाँ पर सारी चीज बना सकते हैं। क्लियर हुआ? अब देखो और भी बहुत सारे अलग-अलग यहाँ पर शेप्स है जो कि आपको अकॉर्डिंगली यूज कर लेना है। क्लियर हुआ? तो जो चीज की जरूरत लगेगी वो मैं आगे जब और एक्सेल शीट्स बनाऊँगा तब आपको आ, ये समझ में जाएगा। लेकिन फिलहाल आपके लिए काम क्या है कि आपको ये चीज बना के रख लेना है। इतनी चीज जो है ना फ्रेंड्स, हर एक एक्सेल शीट में आपको कॉमन देखने को मिलेगी। अगर आपने ये बना लिया तो आपका 50% जो काम है वो खत्म हो जाएगा। अगर इससे पहले और आपने मैनुअल वीडियोस देख लिए हैं तो आप फिर कुछ नहीं है, फिर एक्सेल शीट आप ऐसे ही चला देंगे, ठीक है, ऐसे ही बना दोगे। लेकिन फिलहाल क्या जो करना है आपको, मेन करना है कि एक बार बना के रख लीजिएगा। फॉर्मूला कैसे लगाना है तो मैं आपको बता दिया, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूं आपके लिए कि फॉर्मूला अगर आपको यूज करना है ना फ्रेंड्स, तो फॉर्मूले के लिए आपको इक्वल टू का साइन लगाना है या फिर आप प्लस लगाना है। इक्वल टू लगा के आपको ब्रैकेट ओपन करना है और जो भी फॉर्मूला लगाना है उसको लगा के ब्रैकेट क्लोज करके क्या कर देना है, एंटर कर देना है। तो आपका फॉर्मूला वहाँ पर क्या हो जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा। क्लियर हुई ये चीज? तो ये आपने क्या किया, इस टाइप से ये बना लिया, ये टोटल वेट निकाल लेना, ये सबका जैसा मैंने यहाँ पर लिख रखा है ऐसा लिख लेना है पूरा आपको, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पर शेप ऑफ बार्स की बात करी हम लोग, जैसे कि अगर आपसे कोई बोलता है कि आपको आ, ये जो स्टीरअप है, मैं यहाँ पर बताऊँ अगर, तो मैं एक और इसके स्टीरअप को बिल्कुल कॉलम के अंदर डाल देता हूँ। देखो ऐसा कुछ आ, अगर आपका कॉलम होगा या फिर ऐसा कुछ आपका, एक मिनट, ठीक है, तो ऐसा कुछ कॉलम या फिर आपका कुछ भी अगर होगा, ये शेप नहीं आया, शेप सेलेक्ट करता हूं मैं, ये शेप लेके आता हूं और ये समझ लेना यार, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया क्या, गलत शेप मैंने उठा लिया, मेरे को रेक्टेंगल चाहिए तो मैं यहाँ पर जाऊंगा इंसर्ट, इंसर्ट के अंदर फिर से शेप्स के अंदर जाता हूँ, शेप्स के अंदर से मेरे को प्योर रेक्टेंगल चाहिए, ये प्योर रेक्टेंगल ले लिया मैंने, और फिर से यहाँ से शेप फिल को मैं क्या कर दूंगा, नो फिल कर दूंगा, और इसकी जो है वेट बढ़ा देता हूँ, वेट बढ़ा के इतना कुछ कर दिया। तो देखो ये मेरे सामने क्या आ गया फ्रेंड्स, एक कॉलम आ गया। ये जैसे ही कॉलम आया, इसकी मानो मेरे को ये आ, आप अगर देखेंगे तो डायमेंशंस अगर 300 mm बाय 300 mm है एग्जाम्पल तौर के, तो आपसे आप हमको को आगे चल के क्या करना है, ये जो स्टीरअप है ना इसकी कटिंग लेंथ वगैरह कैलकुलेट करनी है। तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको वहां पर बता दूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको ये बना लेना है कि ये आपका कॉलम था, तो यहाँ पर मेन रेनफोर्समेंट रहेगी आपकी, है ना, और ये आपका स्टीरअप रहेगा। अब आप बोलेंगे कि आपने ऐसा तो बना दिया, लेकिन हम लोग इसकी जो बार्स है इसको कैसे बनाएंगे। लॉन्गिट्यूडनल बार्स के लिए कुछ नहीं, शेप में जाओ, फिर से सर्कल शेप का यहाँ से उठाओ, एक बार यहाँ पर पेस्ट कर लो, इसको बना दो, ये बन गया। अब क्या करो, इसको सेलेक्ट करके इसको कॉपी कर लो और इसी को दो चार बार पेस्ट कर लो और इसको यहाँ से उठा उठा के इस पे यहाँ पर रख दो। देखो रेडी है आपका ये, समझ आया। और जब आगे की बातें हम लोग करेंगे ना तो उस टाइम पर आपको ये और आसानी से समझ आ जाएगा कि किस टाइप से आपको ये सब चीजें बनाना है। तो अब यहाँ तक इस वीडियो के अंदर इतना ही मैं बताऊंगा। आपको जो वर्क दे रहा हूं मैं, वर्क क्या है कि देखो इसको बना के आपको मुझे मेल करना है। हाँ, मैं सबकी एक्सेल शीट चेक करूंगा कि आपने किस टाइप से बनाई है अभी तक की। आप ये, ये सब इतना इतना फॉर्मेट बनाओ और मुझे मेल करो। मेल करने के लिए मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर Instagram पर मुझे डीएम करो डायरेक्ट, ठीक है। तभी आगे की एक्सेल शीट बनाने में मजा आएगा, ठीक है। So friends, thank you for watching this video. मेरे को उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक की जो एक्सेल शीट बनाने का जो चीज है जो मैंने एक्सप्लेन की वो आपको समझ में आया होगा। ये बहुत जरूरी है, अगर ये बना लिया तो आपका काम हो गया। So thank you for watching this video, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें एंड लाइक जरूर करें। Thank you.